हमाजर प्रदेश में बारिश का दौर जारी है इसी बीच मौसम विग्ञान के इंदर शिमला ने 10 और 11 अगस्त के लिए हमाजर प्रदेश में बारिश का ओरेंज अलड जारी किया है लगतार हो रही बारिश से जहां जीवन अस्त्वियस्त है तो वहीं लोगों के मन में बीते वर्ष की आपदा की भयानक यादे फिर से ताजा हो गई है प्रदेश में लगतार बारिशों का दौर जारी है और आने वाले समय में भी बारिशों का दौर यूँ ही जारी रहेगा मौसम विग्यान केंदर ने जहां दो दिनों के लिए बारिश का औरेंज यलट जारी किया है वहीं आगामी दिनों में 14 अगस्त तक बारिष का यलो अलर्ट भी जारी किया गया है 10 और 11 अगस्त को अत्यधिक बारिष होने की संभावना है और 14 अगस्त तक प्रदेश के विविन हिस्सों में भारी बारिष की भी संभावना है मौसम विग्यान के इंदर शिमला से प्राप्त जानकारी के अनुसार 8 और 9 अगस्त को मौसम का येलो अलर्ट जारी किया गया है वहीं 10 और 11 अगस्त को प्रदेश में बारिश का ओरेंज अलर्ट जारी किया गया है इसके साथ ही 14 अगस्त तक प्रदेश में मौसम खराब रहेगा इस दोरान लोगों को नदी नालों से दूर रहने की हिदायत भी दी गई है इसके साथ ही भारी बारिश को देखते हुए अगले 24 घंटों के लिए प्रदेश के पांच जिलों में फ्लेश फ्लड की चेतावनी भी जारी की गई है इन जिलों में हमाचे प्रदेश का जिला चमबा, मंडी, कुलू, शिमला और सिरमौर जिला शामिल है इसके साथ ही हमाचे प्रदेश के कुछ हिस्सों में बीते 24 घंटे में जहां तापमान में गिरावर दर्श की गई तो वहीं कुछ हिस्सों में तापमान में बढ़ोतरी दर्श की गई है प्रदेश में सबसे कम जिन्तम तापमान, कुकुमसेरी में 13 घंटे में दर्श की आ गया, वहीं शिमला में 16.5 घंटे में 21.3 घंटे में 22 घंटे में 15.4 घंटे में 23.3 घंटे में दर्श की आ गया है